स्वागत है आप सभी के दोस्तों quick hindi पर, मैं हूं abhinav singh. तो 5 नवंबर 2020 मतलब आज जो भी क्वेश्चंस मुझे लोगों ने भेजा है उस पर मैं आज डिस्कस करूंगा। इसमें देखो कई सारे क्वेश्चन, कुछ इजी, कुछ ऐसे थे जो बहुत बार बताया हूँ, तो कुछ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लगे, जैसे जो मुझे सोचा कि बताना चाहिए तो वही मैं लिया हूँ, ज़्यादा लेने से क्या फ़ायदा है ना। तो क्वेश्चन किसने भेजा है? वेद प्रकाश सिंह और सुशील सैनी, अमित पांडे, प्रदीप चहर, इन सब ने क्वेश्चन भेजा है फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर। तो आप लोग भी मुझे फॉलो करना, abhinav singh वन सेवन सेवन वहाँ की मेरी आईडी है, और वहीं से कहीं से भी मुझे क्वेश्चन भेज सकते हो। कमेंट बॉक्स से भी आप अपना फीडबैक देना। देखो फीडबैक क्या हुआ, कुछ लोग बोल रहे थे बहुत अच्छा गया, कुछ लोग बोल रहे थे कि अच्छा गया, कुछ लोग बोल रहे थे कि अच्छा नहीं गया। तो कई सारी बातें होती हैं ऐसी। तो ये बात जान लेना कि हर तरह का लोग बोलते हैं। शुरू कर लेते हैं, बात करते रहते हैं। वैसे पूरा सिस्टम जो इंटरनेट से जुड़ा हुआ है, चाहे वह हार्डवेयर हो, सॉफ्टवेयर हो या फिर कुछ और भी हो, उसे क्या बोलते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो कुछ मैं, मैं क्या सोचता हूँ कि सबका पेपर अच्छा ही जाए। मुझे एक चिंता बनी रहती है कि कोई आके ये ना बोल दे कि पेपर अच्छा नहीं गया, जबकि आके लोग बोल ही देते हैं कुछ लोग कि पेपर अच्छा नहीं गया। तो ये बात ध्यान देना। देखो दो तीन बातें उसमें एग्ज़ाम में, छोटे सा क्वेश्चन जो होता है, जैसे कॉपी करने के shortcut key, ऐसा होता है तो बहुत छोटा, लेकिन वो लोग उसको इतना बड़ा बना देंगे कि सामने वाला कंफ्यूज हो जाता है। ऐसा भी होता है, सिंपल सा क्वेश्चन को लोग बढ़ा चढ़ा के लिख देते हैं, तो उसको समझने की ज़रूरत है। देखो इसमें क्या है, जैसे कई सारी बातें इस, इसमें इस क्वेश्चन में भी है, मुझे कंफर्म नहीं कि क्वेश्चन क्लियरली क्या था। कुछ ऑप्शंस, दो ऑप्शन शायद इसमें आया था मेरे पास और क्वेश्चन आया था। तो देखो अब ऐसा पूरा सिस्टम इंटरनेट से जुड़ा है, मान लो हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, कुछ भी और भी है, सब कुछ है, तो उसको क्या बोलेंगे। पहली बात तो एक बात आपको बता दूं कि जितनी भी डिवाइसेस कहते हैं कि इंटरनेट से जोड़े जा सकते हैं, उनको इंटरनेट ऑफ थिंग्स भी बोलते हैं। जो आईओटी डिवाइसेस होती है ना, आईओटी मतलब वो सारे जो इंटरनेट से जोड़े जा सकें, उसको बोलते हैं आईओटी डिवाइसेस, पहली बात। दूसरी बात, जैसे कहीं पे इंटरनेट से आपका पूरा सिस्टम हार्डवेयर हो, सॉफ्टवेयर है या फिर कुछ सब कुछ जुड़ा हुआ है घर पे, तो उसको बोलते हैं होम नेटवर्क। इसमें दो बातें हैं, क्या क्या समझा आपने कि जितनी भी डिवाइसेस सब इंटरनेट से जुड़ी होती हैं उसको बोलते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स, और जो घर पे सिस्टम हार्डवेयर सब कुछ जोड़ देते हैं उसको बोलते हैं होम नेटवर्क। तो ये दोनों बातें आपको मतलब ब-, बता देता हूँ एकदम क्लियरली। मैं इसको और लोग भेजना मेरे पास, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट हो गया या आएगा लोगों के पास, तो मुझे भेजना जरूर और बताना मुझे कि पूछा क्या था, ठीक है, क्लियरली। या फिर विकल्प में ये दोनों में से कोई एक ही रहेगा, ऐसा नहीं दोनों रहेगा, ठीक है। इतनी बातें आपको ध्यान रखना है। दोनों में से एक ही रहेगा तो आप वैसे भी कर लोगे, या फिर कोई और विकल्प था ये भी मुझे बताना जिनके में आया हो। ये क्रेडिट कार्ड के रेफरेंस में एपीआर का मतलब क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये।
तो मिली जुली प्रतिक्रिया लोगों की आ रही है, आप लोग भी मुझे जिनका एग्ज़ाम हो जाए कमेंट में तो ये बताया करो कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा गया था, है ना, क्या क्या ऐसा क्या था, अच्छा गया तो भी, अच्छा नहीं गया तो भी मुझे ज़रूर बताना। और पढ़ाई एकदम अच्छे से डीपली करो सब लोग, इतना जान लेना। देखो कुछ लोग का क्या होता है कि उनको कुछ मतलब थोड़ा बहुत वीडियो देख लेंगे उनको समझ में आ जाता है तो पेपर अच्छा भी चला जाता है, बहुत लोगों का ऐसा भी होता है, पहले से थोड़ा बहुत पढ़े रहते हैं। और कुछ लोग ज़्यादा पढ़ते हैं तो इसलिए पेपर अच्छा जाता है, कुछ लोग ज़्यादा पढ़ते हैं तो भी अच्छा नहीं जाता है। तो मैं खुद ही समझ नहीं पाता चक्कर क्या है पूरा। तो इसका क्या है, एपीआर का full form annual percentage rate. तो आप लोग पढ़ाई में कमी मत करना, वैसे वो भी समझना ज़रूरी है। पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर किसने बनाया था? वोन न्यूमन या फिर जोसेफ एम जैकॉर्ड या फिर J Presper Eckert and John Mauchly जिसको बोलते हैं वो, या फिर वो थे एन बी। देखो इसमें भी जो पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनियाक था, ठीक है, एनियाक किसने बनाया था एनियाक को? जो सी नंबर पे नाम लिखा है, इकर्ट और मुचली दोनों ने मिलकर बनाया था। तो ये बात हो गई, पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर तो इन दोनों ने ही बनाया था। लिब्रे ऑफिस राइटर में न्यूनतम फॉन्ट साइज कितना होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है ये, मैं सोचा इसमें तीन चार क्वेश्चन बन आते हैं एग्जाम में तो सब बता दूंगा आपसे। तो चलते हैं सीधा। जैसे ये हमारे पास राइटर है, तो राइटर में हाँ फॉन्ट साइज पूछ रहा था बारह। देखो देखो पहली बात क्वेश्चन क्या आएगा, डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होता है। तो डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज मतलब ये देखो बारह दिख रहा है आपके सामने, किसमें, राइटर में पूछेगा। दूसरा कैल्क में पूछेगा डिफ़ॉल्ट फॉन्ट साइज कितना होता है। देखो कैल्क में दस है, ये है कैल्क, इसमें दस है और ये है राइटर, इसमें बारह है। एक चीज़ हमने जान लिया। दूसरी चीज़ है, अब देखो इसमें ड्रॉप डाउन मेनू जो होता है इसमें मिनिमम छः है, ड्रॉप डाउन मेनू में मिनिमम छः है और मैक्सिमम ये दोनों में होता है, कैल्क और उसमें राइटर सब में मैक्सिमम छियानवे। ये मैक्सिमम मिनिमम समान होता है सब में, उसमें भी इसमें भी, इसलिए इसमें बता दिया, उसको समझ जाओगे आप। अब देखो ड्रॉप डाउन मेन्यू में मैक्सिमम है छियानवे और मिनिमम था छः, एक चीज़ जाना। दूसरी चीज़, अब हम ये तो ड्रॉप डाउन मेनू की बात हो गई, अब हम समझ लेते हैं टोटली मिनिमम कितना होता है। तो मिनिमम के लिए जैसे एक रखो, देखो एक लेता है कि नहीं, खुद ही समझ में आ जाएगा। वन पे एंटर किया तो टू आ गया ऑटोमेटिक। क्यों आ गया टू? क्योंकि टू से नीचे होता ही नहीं, मतलब मिनिमम हो गया टू, टोटली मिनिमम टू हो गया। ड्रॉप डाउन मेनू में मिनिमम छः था। और मैक्सिमम भी देख लेते हैं, मैक्सिमम मान लो हमने एक हज़ार इसमें लिख देता हूँ, जैसे एक हज़ार लिखा, एंटर किया तो एक हज़ार ना लिख के इसमें आ गया ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन, मतलब मैक्सिमम क्या हो गया ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन। तो कितने क्वेश्चन हमने जाना, maximum minimum drop down minimum maximum minimum पाँच चार हो गया और प्लस डिफ़ॉल्ट कैल्क में कितना होता है और डिफ़ॉल्ट इसमें राइटर में कितना होता है। तो छः क्वेश्चन हमने पूरा अच्छे से समझा। इसमें मिनिमम टोटली मतलब सिर्फ मिनिमम पूछ रहा है तो दो, अगर दो ना होता तो छः। सीधी सी बात आपने देख ही लिया, वो चीज़ ड्रॉप डाउन मेन्यू में छः था, तो सब कुछ हमने छः क्वेश्चन जान लिया। भेजे गए ईमेल को कौन एडिट कर सकता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे आप कोई मेल भेजे तो उसको कौन एडिट कर सकता है, सेंडर जो भेजता है वो, जो रिसीवर जो रिसीव करता है वो, या फिर नन मतलब, या फिर डी नंबर पे लिखा है कि नो वन चेंज, मतलब कोई चेंज नहीं कर सकता, नो वन कैन चेंज रहा होगा, मतलब कोई चेंज नहीं कर सकता। अब बताइए उत्तर आपका क्या होगा, तो इसमें उत्तर होगा आपका नो वन कैन चेंज, मतलब कोई चेंज ही नहीं कर सकता। भाई मेल ऐसी चीज़ है, मेल हो या फिर व्हाट्सएप चैट वगैरह करते हो वो भी, जैसे व्हाट्सएप एक तरह का मतलब कर भेज दिया आप तो एडिट नहीं कर सकते, वैसे सेम समझ लो मे, मेल में भी होता है कि भेज दिए तो आप एडिट नहीं कर सकते, लिखते टाइम ही जो करना है कर सकते हो बस। अब देखो shortcut key for unformatted text, जो अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट का shortcut Keys. अब इसमें भी देखो समझने वाली बात है, ये क्या लिखा है, सिर्फ अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट की shortcut Keys जिसने मेरे पास भेजा था, लेकिन अन अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट होता है या फिर पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट एक होता है। पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट मतलब जब कोई पेस्ट करना आप कोई चीज़ तो अनफॉर्मेटेड पेस्ट करना है, उसके लिए कई सारी बातें, पेस्ट नहीं लिखा है तो, पेस्ट लिखा है तो, दोनों बता देता हूँ आपको। अभी मान लो पेस्ट नहीं लिखा है, जिसको बोलते हैं डायरेक्ट क्लियर फॉर्मेटिंग, समझ लो क्लियर फॉर्मेटिंग करना है या फिर अनफॉर्मेट करना है। कोई टेक्स्ट लिखा हुआ पहले से, उसकी जितनी भी फॉर्मेटिंग सब क्लियर करना है आपको, तो क्या दबाओगे, तो क्लियर करने के लिए कंट्रोल प्लस एम दबाओगे। इसको बोलते हैं क्लियर फॉर्मेटिंग या फिर अनफॉर्मेटिंग समझ लो, बात तो थोड़ा थोड़ा सिमिलर है। मान लो अगर पेस्ट नहीं लिखा है तो, अगर यहाँ पे पेस्ट लिखा है तो पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट के लिए होता है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस, इसको दूसरे कलर में आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ग्रीन कर देता हूँ। अब क्या, control plus shift plus alt plus B, ये है अनफॉर्मेटेड पेस्ट अनफॉर्मेटेड के लिए। अब बी नंबर पर लिखा है control plus shift plus B, ये होता है पेस्ट स्पेशल, यहाँ प्लस होगा, और कंट्रोल प्लस बी ये होता है सिर्फ पेस्ट के लिए। किस विकल्प के द्वारा आप लाइन या फिर कोर या फिर फ्री फॉर्म या फिर स्क्रबल टूल को सिलेक्ट कर सकते हैं, किसके द्वारा? इंसर्ट मोशन पैथ, यहाँ पे पैथ होगा, या फिर ड्रॉ कस्टम पैथ, या फिर ऑल ऑफ ऑप्शन, या क्रिएट इफेक्ट। ये समझ लो आपका इंप्रेस का क्वेश्चन है। तो इसमें आपको किसके साथ जाना है पता है? इंसर्ट मोशन पैथ के साथ जाना है। भाई पहली बात तो इंसर्ट ज़रूरी है, तो सीधी सी बात है इंसर्ट मोशन पैथ, इसके द्वारा हम लाइन वगैरह क्या होता है, लाइन हो या फिर त्रिभुज या फिर जैसे होता है ना बहुत सारी चीज़ें, उसको ऐड करना हो तो इससे कर थ्री डी सब होता है वो एक तरह से।
अब देखो which of the following are mandatory part of computer PC. पूरे सिस्टम के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी कौन सा है? Floppy and hard, hardware and software, input output या फिर कीबोर्ड एंड प्रिंटर। इनमें से आपको, अब इसको कोई भी समझदार लोग कर लेगा कि कंप्यूटर के लिए क्या ज़रूरी है, है ना। इतना आप लोग पढ़ लियो तो इसको तो आसानी के साथ कर सकते हो। तो इसमें क्या है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पहले ज़रूरी, उसके बाद ही कुछ होगा, नहीं तो कुछ सब जीरो है ना। इसमें ट्विटर पर ट्रेंडिंग टॉपिक क्या होती है? अब देखो ट्रेंडिंग टॉपिक, ये, ये भी समझदार लोग आसानी से कर लेंगे, बताया हूँ पहले, फिर भी जो सबसे ज़्यादा बार डिस्कस किया जाए, जो यूजर के द्वारा लिखा जाए, जो सीईओ के द्वारा डिस्कस किया जाए, अब इनमें से कोई नहीं। तो ये बहुत सिंपल सी बात है, ट्रेंडिंग टॉपिक मतलब जो ज़्यादा बार, जब भी पब्लिक जिसको ज़्यादा रीट्वीट ट्वीट करने लगती है जिस भी टॉपिक पे, तो ट्रेंड करने लगता है, नंबर वन नंबर टू ऐसे चलता रहता है ट्विटर पे। What is the process ID of init process? Init process जो होता है उसका क्या बोलते हैं, प्रोसेस आईडी क्या है? ये लिनक्स का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या होता है इनिट मतलब क्या होता है? इनिशियल होता है ना, मतलब इनिशियलाइजेशन उसको बोलते हैं, पूरा टोटली इनिशियलाइजेशन, इनिशियल इसको प्रारंभ करना होता है, शुरुआत आया होता है ना उसको बोलते हैं। तो उसकी प्रोसेस आईडी क्या है? तो उसकी प्रोसेस आईडी एक है, वन, ओनली वन। ये सब इंपॉर्टेंट है। इनमें से कौन सा फाइल नेम और एक्सटेंशन को अलग करता है? फाइल नेम लिखा इधर, एक्सटेंशन, सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो। हाइफन डॉट हैश, हाइफन ये है, इसको हाइफन ही बोलते हैं वैसे, जो हम लोग बराबर यूज करते हैं। डॉट, उसे उत्तर डॉट ही होगा, डॉट से ही अलग करते हैं। अगर ईमेल आईडी में पूछे यूज़र नेम और उसको क्या बोलते हैं, डोमेन नेम समझ लो, डोमेन नेम एक्सटेंशन जो होता है उसको किससे अलग करते हैं, तो एट द रेट से अलग करते हैं। नेक्स्ट है टीसीपी आईपी जरूरी होता है अगर कुछ, टीसीपी आईपी कब जरूरी होता है? फोन लाइन से कनेक्ट करने के लिए, लैन से, सर्वर से, इंटरनेट से। तो TCP IP, transmission control protocol, internet protocol, बहुत सिंपल सी बात है। ये जो नाम इसका इंटरनेट प्रोटोकॉल है समझ लो, उत्तर भी इंटरनेट है, इंटरनेट से कनेक्ट करना तो टीसीपी आईपी जरूरी होता है। Which of the following is true about NPCI? NPCI के संदर्भ में क्या सही है इनमें से? अब देखो, it is developing security framework for mobile payments. यह मतलब एक सुरक्षित तरीका है, बनाया गया है किसके लिए? मोबाइल पेमेंट्स के लिए, पैसे वैसे मोबाइल से के द्वारा करने के लिए ये भी इसका बनाया गया है। इट इज़ अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन, मतलब एक अम्ब्रेला छतरी संगठन है किसके लिए? पेमेंट्स, जितने भी पैसे वैसे भेजने के लिए उसके लिए अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है ये, जैसे अम्ब्रेला में छाता। It is stand for National Payment Corporation of India, ये तो सही बात है, इसका फुल फॉर्म बताया, ये भी सही है। और ये अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है, ये भी सौ प्रतिशत सही है।
सौ प्रतिशत सही है। बाकी तो ऊपर वाला तो एकदम सही बोल रहा है वो तो ऑल ऑफ ऑप्शंस हो गया, है ना। अब देखते हैं, अगर डिवाइड बाय ज़ीरो, अगर हम किसी चीज़ को ज़ीरो से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? ये आएगा, ये आएगा, ये आएगा, ये आएगा, कौन सा आएगा? तो करके देख लेते हैं। अभी तो एक्सेल का क्वेश्चन है तो पहले बराबर लिखना ज़रूरी है, ये बात आपको मालूम होना चाहिए। पहले बराबर लिखा आपने, फिर मान लो सेवन लिख दिया, सेवन डिवाइड बाई जीरो कह रहा है तो जीरो कर दिया भाई, एंटर किया तो देखो ये हैज़ पहले, फिर ड्यू, फिर डिवाइड बाई जीरो ऐसे करके लिखा हुआ है। मतलब हमारा उत्तर यही होना चाहिए। वैसे ये यहाँ ऐसे था, समझ गए, यही आपका उत्तर हो गया है। क्लियरली देख लो फिर से, यही है, तो हमारा उत्तर यही हो गया, ठीक है, सी नंबर पर जो लिखा था। लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस के सभी स्लाइड को समान रूप से देखने के लिए आपको किसका उपयोग करना चाहिए? LibreOffice Impress design template, the slide layout option, add slide option, outline view. क्या बोल रहा है? इम्प्रेस के सभी स्लाइड को समान रूप से आपको देखना है तो किसका उपयोग करोगे इसमें से? तो इसमें से आपको यही सही है आपका डिजाइन टेम्पलेट के विकल्प का यूज करके आप पूरा देख सकते हो, ठीक है। तो ये एक तो ये हो गया। नेक्स्ट है आप हमारे सामने एईपीएस में निम्नलिखित में से कौन सा इनपुट ग्राहक के बैंक को निर्धारित करता है, मतलब डिटरमाइन द बैंक ऑफ. अच्छा, एईपीएस वाला ही है ये तो, मान लो सब कर लो, उम्मीद यही है। बताइए आप कौन सा होगा इसमें से। तो इसका सिंपल से आई एईपीएस की जब भी बात आ रही है तो एईपीएस में आई I N ही होता है। तो I N मतलब इशूअर आइडेंटिफिकेशन नंबर, छः डिजिट का होता है ये। उस क्वेश्चन आएगा छः डिजिट का एक इश्यूअर आइडेंटिफिकेशन नंबर है ये। The tangible components of the computer system are, computer system के मूर्त घटक कौन सा इनमें से? Humanware, software, firmware, hardware. Computer घटक सिस्टम के लिए मूर्ति घटक मतलब टेंजिबल। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर अब देखो ह्यूमन, ह्यूमन वेयर क्या, ह्यूमन वेयर तो सभी होते हैं भाई, इंसानों द्वारा बनाई गई हर चीज़ें ह्यूमन वेयर हो गई। सॉफ्टवेयर तो जानते ही हो, फर्मवेयर तो आपका हार्डवेयर, मूर्त घटक मतलब समझ लो हार्डवेयर, सीधी सी बात है भाई, है ना। कोई चीज़ ऐसे बना हुआ है वो चीज़ें हार्डवेयर ही है वो। अब नेक्स्ट देखते हैं, APS in a bank led model which allows online interpretable financial inclusion transaction at, मतलब किसके द्वारा हस्तांतरण करता है?
तो इनमें से AEPS जो होता है, आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम जिसको बोलते हैं, कुल मिला के वो किसके द्वारा हस्तांतरण करता है? पूछने का मतलब सिंपल से, जैसे ये बहुत बड़ा रहा होगा, आप खुद ही सोच सकते हो, मैंने तो इसे बना दिया, आप खुद ही सोचो कि कितना बड़ा रहा होगा, कैसे पूछे होंगे इसको, दुनिया भर का लिखा हुआ है पहले से आपके सामने। लेकिन इसका पूछने का मतलब साफ है कि AEPS के द्वारा जो हम ट्रांसफ़र वगैरह करते हैं, किसके द्वारा करते हैं? ATM, POS उसको बोलते हैं, POC बोलते हैं, आधार कार्ड बोलते हैं। देखो पहली बात तो आधार कार्ड तो सही बात है, आधार कार्ड तो जरूरी होता है उसमें, लेकिन कार्ड से कोई हमारा मतलब होता नहीं है। Main bank led model which allows किसके द्वारा हम करते हैं, तो इसको सीधा सा आंसर होगा POS, point of sale जो मशीन होती है। पॉइंट ऑफ सेल सिर्फ वही नहीं होती जो हम ATM डाल के करते हैं, सिर्फ वही नहीं, मतलब वो तो होती है लेकिन सिर्फ वही नहीं होती। जितनी भी चीज़ें, जितनी भी छोटी बड़ी मशीनें हैं वहाँ पे पैसे वगैरह ट्रांसफ़र करने के लिए सब POS में ही आते हैं। जैसे मिनी ATM जो होता है ना, वो भी एक तरह का सब POS ही है। Cut copy and paste is in किस ग्रुप में? होम टैब। होम देखो, जैसे कोई चीज़ कट कर रहे हो, पेस्ट कर रहे हो, कॉपी कर रहे हो, वो सब होम टैब किस ग्रुप में होता है, यही पूछ रहा है ये। Font group, page setup, font या फिर क्लिप बोर्ड। तो देखा जाए तो बड़ा सिंपल सी बात है ये, कुछ भी हम कॉपी करते हैं दोस्तों या फिर कट करते हैं तो सारा का सारा कहाँ चला जाता है, हमारा क्लिप बोर्ड में चला जाता है। तो हमारा उत्तर क्लिप बोर्ड ही होगा। और एक बात, टोटल 24 आइटम क्लिप बोर्ड में आप कर सकते हो। जैसे एक बार आपने कॉपी किया तो क्लिप बोर्ड में चला जाएगा, दूसरी किए, तीसरी किए, 24 बार करोगे तब तक आपका क्या होगा, उसी में चला जाता है। मतलब 24 के बाद 25वां किए कि वो पहला आपका डिलीट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अब इनमें से कौन सा डिजिटल ट्रांजैक्शन में होता है, मतलब इनमें से कौन सा डिजिटल ट्रांजैक्शन में आ जाता है। जैसे डेबिट कार्ड पेमेंट कर रहे हो तब, USSD कर रहे हो तब, UPI कर रहे हो, या फिर सभी। अब देखो इसमें कुछ और अगर क्वेश्चन आया हो, जो भी देख रहे हो, जैसे जिनका भी, जिनके भी देखो 20 क्वेश्चन जैसे लिया, अब इसमें से आप में तो 100-100 क्वेश्चन सबके एग्जाम में आया होगा, तो ज़रूरी नहीं कि ये सारे क्वेश्चन आपके में आए होंगे। जैसे कुछ लोग सोचते हैं चलो मिला लेते हैं क्या क्या है, तो ऐसा नहीं कर सकते आप, कभी नहीं कर सकते। कोई 2 क्वेश्चन, कोई 5 क्वेश्चन, कोई एक क्वेश्चन, इसे तो भेजे हो आप लोग मेरे पास, समझ रहे हो नहीं बात। तो भेजा करो सब लोग थोड़ा थोड़ा, दो क्वेश्चन ही याद कर लो और वही क्वेश्चन याद किया करो जो मैं आपसे जैसे लगे कि ये मैंने बताया नहीं, तो ज़्यादा सही रहेगा, इतना जान लेना। तो सभी हैं डिजिटल ट्रांजैक्शन। डिजिटल में तो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, USSD से भी करते हैं, पैसे जिसमें हाथ से दें उसके अलावा सारे डिजिटल ही हैं, है ना दोस्तों। बीसी क्वेश्चन आज आपको मैंने बताया, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लगे वही मैंने ले लिया, ठीक है। और आपको 2-3 क्वेश्चन दे देता हूँ, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करना ज़्यादा से ज़्यादा, और जो लोग नए हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबा देना। और पीडीएफ जो ई बुक है उसमें 2000 प्लस क्वेश्चन है दोस्तों, उसमें बहुत कुछ है, उसको ध्यान से पढ़ोगे अगर तो आपको फ़ायदा होगा, प्लस वीडियो देखोगे तो फ़ायदा होगा।
ई बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, तो अच्छे से पढ़ो एकदम, इतना जान लेना। क्वेश्चन दे देता हूँ मैं आपको। एन ई एफ टी कब शुरू हुआ, आधार कार्ड में कितने डिजिट होते हैं, आई बी पी एस को कौन मैनेज करता है, ये तीनों क्वेश्चन आपको देना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये तीनों हैं। बस दोस्तों, आप सभी को ऑल द बेस्ट और बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।